नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रीजनिंग के पांच बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। ऐसे प्रश्न जो किसी भी compitition exam में बार-बार पूछे जाते हैं, ऐसे प्रश्नों को हम यहाँ पर लेकर आए हैं और साथ ही साथ इनको हल करने की बहुत ही आसान ट्रिक आज हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर जरूर कर दें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में रीजनिंग के वीडियो की playlist की लिंक दी गई है, वहां से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करने वाले हैं आज हम ये वीडियो। इसमें सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन दिया है, यदि छप्पन गुणित ग्यारह बराबर नौ, सैंतीस गुणित तेरह बराबर छः तथा बयालीस गुणित बारह बराबर तीन हो तो सत्यासी गुणित सत्योत्तर का मान बताइए। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चनों को हल करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये छप्पन गुणित ग्यारह से नौ किस प्रकार आया होगा। तो यहाँ अगर हम देखें तो ये पाँच और छः को यदि हम जोड़ते हैं तो ये पाँच और छः जोड़ने पे कितना हो जाता है, ये हो जाता है ग्यारह। उसके बाद इस एक और एक को जोड़ा जाए तो कितना होता है, एक और एक दो। अब अगर हम इस ग्यारह में से दो को घटा दें तो ये नौ हमारे पास आ जाएगा। तो हमें ग्यारह में से दो को माइनस कर देना है ताकि नौ बच जाए। अब इसी प्रकार अगर हम इस दूसरे वाले में भी देखें तो सैंतीस गुणे तेरह बराबर छः किस प्रकार से आएगा, इसमें भी ऐसा ही करते हैं, हम तीन और सात को पहले जोड़ लेते हैं, तीन और सात हो जाएगा दस और एक और तीन को जोड़ा तो चार। अब यदि हम इन्हें माइनस करें तो कितना बचता है, छः बचता है, यहाँ पे छः दे रखा है। इसी प्रकार से इसको भी अगर हल करें तो चार और दो छः, फिर माइनस एक और दो कितना हो जाएगा यहाँ पे ये तीन। अब छः में से तीन माइनस करेंगे तो तीन बचेगा, तीन यहाँ पे दिया भी है। तो जिस प्रकार से ये तीनों आए हैं इसी प्रकार से इसका भी मान अब हमारे पास आ सकता है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, आठ और सात पंद्रह, उसमें से माइनस करना पड़ेगा कितना, सात प्लस सात चौदह को। तो आप पंद्रह में से चौदह माइनस किया तो हमारे पास बचता है एक, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हुआ हमारे पास यहाँ पे एक। तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो चुका। इसी प्रकार अगर हम दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं अब यहाँ पे, तो दूसरे क्वेश्चन में हमारे पास एक श्रृंखला दी गई है।
दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी वो बताना है। श्रृंखला दिए चार दो दो चार चौदह, तो अब चौदह के बाद क्या आएगा वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले हम क्या करें, यहाँ पे इस श्रृंखला में चार के बाद दो किस प्रकार आया होगा, तो हम यहाँ पे चार में यदि हम एक का गुणा करके देखें तो चार एकम चार। अब इस चार में से यदि हम दो माइनस कर देते हैं तो कितना बच जाता है हमारे पास, दो बच जाता है, यानी कि ये दूसरी संख्या आ गई। अब इस दूसरी संख्या से अगर तीसरी संख्या की बात करें तो ये किस प्रकार आया होगा, तो अगर हम यहाँ पे इसमें भी यदि एक ही का गुणा कर दें तो दो एकम दो आएगा और दो में से दो माइनस करने पे तो फिर ज़ीरो बचता है, लेकिन यहाँ ज़ीरो नहीं बल्कि दो दिया है। तो अब इस बार हम एक का गुणा नहीं करते हैं, बल्कि इस जो दूसरा वाला जो अंक है दो, इसमें हम गुणा कर देते हैं कितने का, दो का, तो दो दूनी हो जाएगा चार। अब चार में से दो माइनस कर देते हैं तो बच जाएगा हमारे पास ये दो, यानी कि ये दो भी आ गया तीसरा नंबर वाला भी। अब इस दो से अब फिर से चार लाना है, तो अब हम आगे बढ़ाते जाएं इस क्रम को। अभी हमने एक से गुणा किया था, फिर दो से गुणा किया, अब हम तीन से गुणा कर देते हैं। तो अब इस दो के अंदर हम कितने से गुणा करेंगे, तीन से गुणा करें तो दो तिया छः हो जाएगा। इस छः में से भी यदि हम दो को माइनस कर दें तो हमारे पास ये चार बच जाएगा, जो कि यहाँ पे दिया भी है। अब तीन का कर चुके हैं तो अब हम चार का कर लेते हैं। तो चार का किस में गुणा करना है, इस चौथे अंक में, मतलब चार के अंदर, तो चार चौक सोलह। अब सोलह में से भी कितना, दो माइनस यदि हम करें तो वही हमारे पास यहाँ चौदह बचेगा, जो कि दिया भी है। तो अब हम चौदह के बाद क्या आएगा वो आसानी से पता लगा सकते हैं किस प्रकार से। चौदह में अब हम कितने का गुणा करेंगे, यहाँ पे चौदह में हम गुणा करेंगे चार के बाद अब पाँच का गुणा कर देते हैं, तो चौदह पंजे कितना हो जाएगा यहाँ पे हमारे पास सत्तर। तो सत्तर में से दो को यदि हम माइनस करते हैं तो अब हमारे पास बचता है कितना, अड़सठ। तो अड़सठ बचा है, यानी कि हमारा जो ऑप्शन नंबर ए है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये हमारा आंसर आ चुका है इसका भी। अब अगर हम तीसरा वाला क्वेश्चन देखते हैं तो तीसरे क्वेश्चन में हमारे पास दिया है, ये BLOOD relation का क्वेश्चन है। यहाँ पे बी सी की चाची है और ए बी का पति है। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें, ये जो बी है, ये बी किसकी चाची है, ये बी है सी की चाची है, सी की चाची है बी, और ए जो है वो बी का पति है। तो यहाँ पे ए जो है ये इस बी का पति है, ये इसे हमने माइनस लगा दिया, इस पे प्लस लगा दिया, पुरुष के लिए हम प्लस और महिला के लिए माइनस लगा दिया हमने यहाँ पे।
तो ये जो ए है ये बी का पति है। अब बी डी की बहन है, तो ये जो बी है ये इस डी की बहन है, डी की बहन है। तो तदनुसार ए का डी से क्या रिश्ता है? अगर ये दोनों आपस में बहनें हैं और इसका पति ए है तो ये ए इस डी का क्या लगा? तो ये अगर हम देखें तो यहाँ पे जीजा हुआ इसका। क्यों? क्योंकि ये इसकी बहन हुई, यहाँ पे किसकी बहन है ये? डी बी की बहन है और बी का पति कौन है? ए है। तो अगर इन दोनों में रिश्ता देखा जाए ए और डी में तो जीजा और साली का रिश्ता है। मतलब यहाँ पे अगर हमसे पूछा गया है कि ए का डी से क्या रिश्ता है तो ए का रिश्ता बताना है, तो ए तो कौन हुआ इस डी का? जीजा हुआ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जीजा। इसमें हमें यहाँ इस सी की कोई आवश्यकता नहीं पड़ी है, तो चाहे तो हम इस सी बी सी की चाची है इस लाइन को अगर ना भी पढ़ते तो कोई दिक्कत नहीं थी। तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो गया। अब अगला जो प्रश्न है वो है दिए गए विकल्पों से संबंधित संख्या को चुनिए। अब यहाँ क्या है, बारह अनुपात पैंतीस समानुपात सोलह अनुपात क्वेश्चन मार्क। तो हमें किस प्रकार से इसको लेना है कि बारह का पैंतीस से जिस प्रकार संबंध है उसी प्रकार सोलह से किसका संबंध होगा वो यहाँ पे हमें बताना है। तो इसे हल करने के लिए हम क्या करें, यहाँ पे अगर 12 और 35 में देखें तो 12 का स्क्वायर करने पे तो 144 आता है जो कि इस 35 से बहुत ज़्यादा होगा। तो हम क्या करें, इस 12 को आधा कर देते हैं। 12 का आधा कितना हो जाता है, 6 हो जाता है। तो उस 6 का स्क्वायर करें यदि हम, तो 6 का स्क्वायर होगा 36। अब 36 में से सिर्फ हमें एक माइनस करने पे ही क्या प्राप्त हो जाएगा, ये 35 प्राप्त हो जाएगा। तो 36 माइनस एक से 35 आ गया। तो ये की यही ट्रिक हम इसके लिए भी लगाते हैं। इसमें भी हम क्या करें, 16 का आधा कर देते हैं। जैसे यहाँ 12 का आधा किया था, इसमें 16 का आधा करते हैं तो 16 का आधा हो जाएगा 8। अब 8 का स्क्वायर करें तो 8 का स्क्वायर हुआ चौंसठ। अब जैसे इसमें एक माइनस किया था, चौंसठ में से भी एक माइनस करते हैं यदि हम, तो हमारे पास बचता है तिरसठ। तो तिरसठ अगर हम देखें तो वो हमारा काय में दिया है, ऑप्शन नंबर ए में दिया है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी हमारा यहाँ पे आसानी से सॉल्व हो गया। अब एक प्रश्न हम आपको खुद को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे देने वाले हैं। तो ये क्वेश्चन को आपको खुद को सॉल्व करके बताना है। तो आज का ये प्रश्न है, एक कतार में मैं सामने से सत्रहवें स्थान पर और पीछे से चौबीसवें स्थान पर हूँ, तो कतार में कितने व्यक्ति खड़े हैं? तो इसका आंसर आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसका अगर आप सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप पार्ट नंबर 37 देख सकते हैं रीजनिंग का, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप चाहें तो playlist में जाके रीजनिंग में पार्ट 37 को देख सकते हैं। तो इसके लिंक वैसे हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।